क्या तुमको पता है कि मैं अपने व्लॉगिंग चैनल के ऊपर डेली व्लॉग्स अपलोड करता हूँ? अगर हाँ तो तुम्हें ये भी पता होगा कि recently I move to a new house और पुराने वाले घर की तरह इस घर में भी मेरे पास एक स्पेयर रूम है जिसको मैं अपने गेमिंग स्लैश यूट्यूब स्टूडियो में कन्वर्ट करने वाला हूँ। जिस रूम का अभी क्या हाल हो रहा है आप देख सकते हो। Yeah the room has got plenty of lights but mostly warm white tone में है and that is not so Tech Khurana style. तो जो मेरे पीछे आप वॉल देख रहे हो उसके सामने मैं अपना गेमिंग पीसी और PS5 का सेटअप तो करने ही वाला हूँ इस वीडियो के अंदर, साथ साथ आरजीबी का तड़का भी तो लगाना पड़ेगा ना इस रूम में। तो let's start. What is up guys, welcome back to the channel. मेरा नाम है दुशांत, आप देख रहे हो Tech Khurana.
तो डेस्क सेटअप करने के लिए सबसे पहले हमें ऑब्वियसली डेस्क चाहिए होगा और ये एक मैनुअली height adjustable टेबल है जो कि आता है वाइट मलबरी नाम के ब्रांड की तरफ से। जो भी प्रोडक्ट्स इस वीडियो में मेंशन कर रहा हूँ सबके एफिलिएट अमेजॉन लिंक्स डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहां से चेकआउट कर सकते हो। इसकी डायमेंशन है 120 इंचेस बाय 60 इंचेस और आप इसको व्हाइट कलर में भी ले सकते हो। और डेस्क पर लगने वाला सारा माल इस पिटारे में है और इस पिटारे में से सबसे पहले मैं निकाल रहा हूँ एक RGB Mouse pad जो है Zebronics का Zeb Blaze XL। इसके अंदर 13 RGB modes हैं, एंटी स्लिप रबर बेस भी है और इसका साइज है 80 बाय 30 सेंटीमीटर्स। बॉक्स में से अगली आइटम मैं निकाल रहा हूँ एक PacMan नियॉन लाइट Sign. ये एक जेनेरिक ब्रांड की तरफ से था जो मैंने अमेजॉन से परचेज किया था अराउंड 1300 रुपीज का। इसको टांगने के लिए मैं किसी भी तरीके की ठोका पीटी नहीं कर रहा दीवार में, क्योंकि मैंने ये स्टिक ऑन स्क्रूज मंगवा रखे हैं और इन्हीं के थ्रू इनको लगा रहा हूँ। पिटारे में से अगली आइटम निकल रही है कीबोर्ड और ये है Zebronics की तरफ से आने वाला Chroma mechanical RGB gaming keyboard जो कि एक Full sized Gaming keyboard है। नम पैड भी है इसमें अलग से और ये चीज़ मुझे इसकी बहुत कन्वीनियंट लगती है। मेरे पास और भी ब्रांड के मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड्स पड़े हैं but I keep coming back to this just for its sheer size and comfort. अब अपने gaming setup में जो मैं माउस यूज करता हूँ वो है Cosmic Byte की तरफ से आने वाला Killonova 3370। बहुत ही अमेजिंग प्रिसीजन है इसका, इतना लाइट वेट है ये कि फील ही नहीं होता हाथ में। अब डेस्क के ऊपर और कुछ भी सामान रखने से पहले मैं इसकी पूरी एज पे फ्रंट बैक साइड हर जगह ये वाली एलईडी Strip Light लगा रहा हूँ, जो कि मैं अभी जाकर एक लोकल मार्केट से खरीद कर आया हूँ 500 रुपीज़ की 5 मीटर लेंथ वाली। और ये 500 रुपीज़ में कंप्लीट सेट मिलता है। अगर मैं सिर्फ लाइट लेता तो वो 380 की देते। और मैं आप लोगों को भी ये रिकमेंड करूंगा कि अपने घर के पास की इलेक्ट्रिसिटी शॉप जो होती हैं वहां पर एक बार पूछ कर आओ अगर ये लाइट्स अवेलेबल हैं तो, क्योंकि बहुत सस्ती मिल जाती हैं। 80-90 से भी शुरू हो जाती हैं ये लाइट्स लोकल मार्केट में। मैं थोड़ी हैवी क्वालिटी की लेके आया हूँ इसलिए महंगी है, बट सेम क्वालिटी की अगर आप अमेजॉन के ऊपर ढूंढोगे ना तो बारह तेरह सौ पंद्रह सौ दो हज़ार तक की भी मिलेंगी। इसलिए कोशिश करो घर के पास की मार्केट में ये लाइट ढूंढने की। बट अगर पॉसिबल नहीं है जाना या फिर आपके घर के पास कोई ऐसी मार्केट है ही नहीं, तो उस केस में वीडियो की डिस्क्रिप्शन चेक कर लो, वहां पर मैंने एक अच्छी हैवी क्वालिटी की लाइट का लिंक छोड़ रखा है। अब लाइट लगा तो ली, एक बार इसको जलाकर भी देख लेते हैं। And yes, it's working perfectly fine. एक बार अंधेरा करके आप लोगों को अच्छे से इफेक्ट दिखाता हूँ इसका। ओ भाई, बहुत तेज़ रोशनी यार इसकी तो।
FINALLY रखते हैं डेस्क के ऊपर अपना पीसी। मैंने ये खुद से बिल्ड करा था और उसके ऊपर पूरी वीडियो भी बना रखी है, तो डिटेल में नहीं जाऊंगा, मोटा मोटा बता देता हूँ। इसके अंदर है RTX 2060 GPU, Ryzen 5 3600X processor, 16 GB RAM है और ये जो कैबिनेट है इसका फ्रंट और साइड पैनल दोनों हटा रखे हैं मैंने, वीडियो में अच्छे लगते हैं। ये एंटेक की तरफ से आता है, इसका नाम है Antec DF500। पिटारे में से नेक्स्ट चीज़ निकाली है मैंने अपने हेडफोन्स, जो कि हैं जेब्रॉनिक्स के jet pro wired gaming headphones. इनके ऊपर जो आप ये दो बैंड्स देख रहे हो, इनके अंदर बहुत सुंदर RGB जलती है। बट अगर आप इसी का माइक यूज़ करना चाहते हो गेम चैट या डिस्कॉर्ड वगैरह में, तो आपको ये स्प्लिटर भी चाहिए होगा अलग से, जो माइक और हेडफोन्स के जैक्स को अलग अलग कर देगा। अगली चीज़ है मॉनिटर, जो कि LG की तरफ से आने वाला एक 24 इंचेस का मॉनिटर है। ये एक 24 इंचेस का full HD IPS monitor है, जिसका रिफ्रेश रेट है 75 hertz. And as you can see इसके पीछे भी RGB strip light लगा रखी है, जिसका भी अच्छा खासा थ्रो जाता है वॉल के ऊपर। अगली चीज़ कैसे भूल सकता हूँ मैं, हमारी PlayStation 5, जिसको मैंने कस्टमाइज कर रखा है स्पाइडरमैन थीम में। ये ऑफिशियल स्किन नहीं है और ना ही आप खरीद सकते हो अमेजोन से। पर एक सीक्रेट बताऊं, मैं इसको ना हुकअप नहीं करता अपने सेटअप में, ना HDMI लगाता हूँ ना पावर कॉर्ड, क्योंकि जब मुझे यूज़ करनी होती है ना इसको, तभी मैं वो दोनों वायर्स लगाता हूँ। इस अगली चीज़ के बिना तो सेटअप कंप्लीट ही नहीं हो सकता किसी भी यूट्यूबर का। <laughs> ये है आइकिया का the infamous green grass plant. एक ये Mobile Holder भी रख लेता हूँ, टिल्ट और हाइट दोनों एडजस्ट हो जाती है इसकी, तो गेम्स खेलते वक्त फ़ोन यहाँ पर रख दो, जो भी नोटिफिकेशन आएंगे आप इजीली देख सकते हो। उसके बाद बहुत ही क्यूट सा एक वैलेंटाइंस गिफ्ट, ये छोटे से figurines from someone very special. ये मैं मॉनिटर के ऊपर रखता हूँ एकदम सेंटर ऑफ my setup में, सो that कभी भी कोई गेम अगर मुझे रेज करवा रही है, इसको देखकर मैं काम डाउन हो जाता हूँ। अगली चीज़ है ये पोकीमॉन टैग, जो कि इसी पूमा की टी शर्ट का है जो मैंने वेयर कर रखी है राइट now. ये ऐसी डेकोरेशन के लिए मैं अपने पीसी के आगे टांग के रखता हूँ। Then ये है एक प्ले स्टेशन का हैंड बैंड, जो कि मुझे इस वाले कॉमिक कॉन में मिला था प्ले स्टेशन के बूथ पे, और इसको भी मैं पीसी के साइड में टांग देता हूँ, और इन दोनों से मुझे गेम्स में एक्स्ट्रा FPS मिलते हैं। FINALLY इस सारे सिस्टम को पावर अप करने के लिए मैं बुल नाम के ब्रांड की तरफ से आने वाली ये पावर स्ट्रिप यूज़ करता हूँ। अगेन इसको भी 4 साल हो चुके हैं, बहुत ही अच्छी क्वालिटी है, बहुत ही हैवी ड्यूटी है ये। सभी सॉकेट्स के अंदर अलग अलग बटन्स भी हैं और लाइट्स भी। 5 सॉकेट्स वाली है, 1200 रुपये की खरीदी थी मैंने। आप छोटी या बड़ी भी ले सकते हो एंड उसका प्राइस वैसे ही चेंज हो जाएगा। एंड मैं ये दिल से रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप लोग यूपीएस में इन्वेस्ट नहीं कर सकते हो तो प्लीज़ एक अच्छी पावर एक्सटेंशन कॉर्ड में ज़रूर इन्वेस्ट करना। Don't cheap out on this. 500-600 रुपये की मत खरीदना, अच्छी 1000, 1200, 2000 की पावर स्ट्रिप खरीदना अपने लाख दो लाख के पीसी के लिए। एक चीज़ तो बताना भूल ही गया, मैं अपने पीसी में इंटरनेट यूज़ करने के लिए ये एप्पल का एयरपोर्ट एक्सप्रेस यूज़ करता हूँ, क्योंकि मेरे राउटर से डायरेक्टली एक ईथरनेट केबल कंप्यूटर में लेकर आना पॉसिबल नहीं होता, तो ये वायरलेसली कनेक्ट होता है मेरे राउटर से एंड then इसके थ्रू एक ईथरनेट केबल मैं अपने पीसी में लगाता हूँ। अब एज you can see बहुत सारी वायर्स लटक रही हैं, वायर मैनेजमेंट बिल्कुल पुअर है और मैं ठीक करने भी नहीं वाला। पता है क्यों? क्योंकि मैं थक चुका हूँ यार। मेरा सेटअप इतनी बार मूव होता है कि वायर मैनेजमेंट करने की अब हिम्मत नहीं बची, तो मैं सिंपली ये जुगाड़ करता हूँ कि मैं ये टेबल के कॉर्नर पर सारी वायर्स का झुंड अटका देता हूँ और जब मैं अपना फ्रेम सेटअप करता हूँ वीडियो का तो कुछ ऐसे करता हूँ कि ये वाली एज दिखे ही ना।
Everything is done. FINALLY देखते हैं सारी लाइट्स ऑफ करके कि कैसा लग रहा है सेटअप। तो जैसे कि आप देख सकते हो मैंने वन बाय वन सारी चीज़ें ऑन करी, सब कुछ ऑन हो गया सिवाय ये नई वाली लाइट के जो मैं अभी लेके आया हूँ। बट थैंकफुली कुछ इशू नहीं था, मैंने पावर कॉर्ड से उसका बटन ही ऑन नहीं किया था। एंड ओ माई गॉड, क्या कहने भाई, बहुत अच्छी लुक निकल के आई है, अमेजिंग सेटअप लग रहा है। एक बार आप बताओ कमेंट्स में। अब पीसी सेटअप में तो आरजीबी का तड़का लगा दिया, पर रूम के अंदर भी तो लाइट्स का सेटअप करना है ना। और उसके लिए सबसे पहले मैं ये एक बड़ी सी फ्लड लाइट यूज़ कर रहा हूँ जो मैं ओल्ड Delhi की लाजपत राय मार्केट से लेकर आया था, आठ सौ रुपये की। ऑनलाइन भी मिल जाएगी, बट वही बात है कि थोड़ी महंगी मिलेगी, तो इसलिए सबसे पहले अपने घर के पास की मार्केट में ढूंढो, नहीं मिलती तो डिस्क्रिप्शन चेक करो और अमेजोन से परचेज करो। सेकेंडली विप्रो की ये बेटन लाइट है जो कि एक आरजीबी लाइट है, बहुत ही अमेजिंग क्वालिटी है इसकी, बहुत ही अच्छे कलर्स हैं। एक छोटी फ्लड लाइट भी यूज़ करता हूँ जो कि अपने घर के पास की शॉप से ही ली थी, ये भी ऑनलाइन मिल जाएगी। मल्टी कलर्ड है, रिमोट से चलती है। एंड देन FINALLY एक आरजीबी लाइट बल्ब मेरे सर के ऊपर भी जल रहा होता है जो फ्रेम में नहीं दिखता, बट वो मेरे फेस को हाफ लाइट अप करता है उस वाली साइड से जिस साइड की लाइट नहीं पड़ी, तो एक बहुत ही अच्छा कॉन्ट्रास्ट आ जाता है दोनों चीक्स के ऊपर। एज यू कैन सी मैंने की लाइट ऑन करी है मुझे लाइट अप करने के लिए, और बैकग्राउंड तो भाई चकाचौंध हो ही गया है, फुल ऑन आरजीबी का तड़का लग गया है। और देखो जैसे मैंने फ्रेम सेट करा है ना, तो वो वायर्स का जंजाल था वो दिख ही नहीं रहा। एंड कुछ ऐसी फाइनल लुक लगेगी जब मैं इस सेटअप में खड़ा होकर वीडियोस बनाऊंगा। इसी बहाने थंबनेल के लिए भी पोज कर लेता हूँ।
ओ माय गॉड गाइस, सिर्फ ये Strip Light ऐड करने से इतनी ज्यादा लुक एनहांस हो गई है, ये मैंने सोचा नहीं था। और ये Strip Lights मैंने पहले भी लगाई हैं, बट हमेशा बैकग्राउंड में, आगे लगाने से इतनी जबरदस्त लुक आएगी भाई, ये तो मुझे नहीं पता था। सो Tech Khurana के ऊपर आपसे जो भी वीडियोस आएंगी उसके पीछे आप कुछ ऐसा बैकग्राउंड देखोगे। Let me know in the comments आप लोगों को कैसा लगा, कुछ इंप्रूवमेंट सजेस्ट करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो। और अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज लाइक जरूर करना, सब्सक्राइब भी कर लो चैनल को, क्योंकि मैं इस तरीके की मजेदार वीडियोस आप लोगों के लिए लेके आता रहता हूँ। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आडियोस।